आपने डिस्टिब्यूटर अधिकाई और सभी सदस्थों के लिए यह जो टीम डेका आईजिन किया गया है हम उसके लिए बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहते हैं और यहां विसाल जन्समूमे हजारू के संक्षा में आप सब लोग आए हैं इसके लिए आप सब आप बढ़ाई है मैं विसे सुरुप से कुनाल जी को मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि जिनके परियास से आने का मुका मिला मैं जन्रली कार्ज करम में जब इस तरह का होता है तो बहुत सो समझेट के जाता हूँ क्योंकि उसमें बहुत जगा जो है काफी जगा अच्छे लोग भी रहते हैं काफी जगा खराम भी रहते हैं तो इसलिए हम लोग राजनीती में आज से नहीं हैं मुनए सो उनहतर में 69 में पहली बारे मेले बने 77 में जो है MP बने तब से भेह मंदली भी है जिसलिए जब हमको मालुम हुआ जानकारी मिली डैरेक्ट सेलिंग के सम्द्ध में तो जब हम मंत्राले में आये मंत्री بنेव 2014 में तो हमने भी कास्प हमने जो है अपने डिपार्टमेंट में एक हमने कमिटी बनाई उचस तरिये कमिटी और हमने उनको कहा कि आप इसको देखो कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं और क्या-क्या चीज़ें अच्छी हो सकती हैं तो कि आपको मालूम है कि बहुत रहस्ते जहें चीज़ फांदा आदी जैसे हैं और सभाविक है कि आज मालते हैं कि इसका जो है हजारों करोर में इसका जह हमको जानकारी दिया गया कि 4500 करोर का साइज एकले 555 साल में होगा और जो यहां है यहां कोई मालिक नहीं है यहां distributor है है और वो जो समान बनाते हैं वो cheat fund के समान नहीं है कि किसी के साथ में आप fraud करो समान का पता नहीं है जगा का पता नहीं है company का पता लोगों के साथ में दोखागरी हो को यहां जो हमारा कंजुमर का जो माहम डिपार्टमेंट हमारा कंजुमर का है और कंजुमर के भोगता के दिश्ची कौन से जो कंजुमर का अधिकार होना चाहिए उसको जानकारी होनी चाहिए कि यह बस्तू क्या है सेवा क्या है उसमें क्या-क्या मिलेगा क्या-क्या नहीं म किया है। उनको कितना कमिशन मिलना चाहिए। ये सारा का सारा जो है। इसके लिए हमने जो है गाइड्लाइंड के अगरते हैं कि उसमें हमने जारी किया है। और जी साह कि आपको मालूम है कि हमारे जो है जो उने सो अब कंजूमर प्रोटेक्शन बिल जो है उने साच शियासी का है 32 साल हो गए हैं लेकिन अभी तक उसमें जो है कोई बदलाव नहीं आया हम 2014 में जगते की जब आये मंत्री बने 2014 में हमने जो है वो नया बील पेस किया चेंडी कमीटी में गया वहां से होकर के आया पूरे देश में जितने कंजूमर थे जो हमारे एनजियो के लोगा थे उन से पेडिया के लोगा थे उन से राए माँगी और बहुत बर जबर्दस्त बील जब प्रलिमेंट में सो νया बील हमने जब धूरा हजार सचरह पेस किया और इस बील के मताबिक जब काफी उसमें प्रॉविजन्स है एक टू कज्यूमर को अधिकार दिया गया है कि बिल्कुल कानुनी प्रक्रिया को सरल किया जाए जहां से कंजूमर समान खड़िता है पहले था वहीं जाकर के समान खरा मिला वहीं F.I.R. दर्ज करना पड़ता था अब यह नहीं है और इस कानुन के मताविक कहीं से भी जह है आप जहाए F.I.R. दर्ज कर सकते हो मॉबाल से भी जगती सिकाइट दर्ज कर सकते हो सिकाइट दर्ज नहीं होता है तक इस दिर के अंदर आटोमेटिक जो है सिकाइट जो है दर्ज माना जाएगा कोई उकील की जुरुत नहीं पड़ेगी पहले बीस लाक रुपिया तक था जिस्टिक फोरम में जो जिस्टिक कोट कहते हैं अब उसको बढ़ा करके हमने एक करूर रुपिया उसमें किया है सिकाइट लेवल को हमने जो है दस करूर रुपिया किया है और उसके उपर जो है निश्टिक लेवल का कमिसन उनके पास में रहता है वहाँ ठीक से नियुक्ती करे चेर्मेन का कोई पद्खारी ने रहे मेंबर का कोई पद्खारी ने रहे बेतन सब को एक समाय मिले इंफ्राइस्ट्रक्चर हो और जितना जल्द हो सके नब्यदीन के अंदर में जो है जज्जमेंट हो जाना चाहिए उसमें हमने मिडियसन का भी रखा है यापस में समझोता भी किसी अस्तर पर कर सकता है हमने उसमें एक और भी रखा है मिस्लिडिंग अर्वर्टिजमेंट का मामला है अभी देखते हैं कि नहीं चाहिए लिखा हुआ मिल जाएगा कि तीन दीन में अपने पाल को उगा लिजिए तीन महिना में मुचाही को बरहा लिजिए ये जो सारा का सारा है मिस्लिडिंग अडवर्टिजमेंट जुकते हैं भरामत भी जापन उसको भी देखने का काम करेगा और जो मालते हैं कमपनी है वो कमपनी जिदी बोदल है बोदल के अंदर में क्या समान है वही उसको लिखना पड़ेगा मालम हो जाएगा कि भीतर में कुछ लिखा हुआ है बाहर में कुछ है तो उसके लिए जिल तकी सजा है कोई कहते हैं मीडिया वाले हैं उनका इतना ही काम है कि जो लिख करके दिया जाता है उसी को प्रकासित करें अपने मन से कुछ नहीं दिखें जो इतने सेलिबरेटर हैं कहीं मनते के एक्टर हैं कहीं कोई हैं उनसे भी हमने कहा है कि आप अपने मन से मत कुछ जोड़ो जो आपको लिया गया है कोई बात बतलाओ तो ये जो है misleading advertisement का मामला है जा आप जानते हैं सोना है चांदी है उसमें कोई सोना है नौ केरेट से सुरू आता है 22 केरेट तक जाता है गरीब को पता ही नहीं चलता है कि नौ केरेट का सोना खड़िद रहा है कि 22 केरेट के खड़िद रहा है उसके बात जो है वो धोका में पड़ जाता है हमने कहा सपन होर्ड मार्किंग जरूरी होगा और यतना कैरेट नहीं होगा चार कैरेट रहेगा 14 रहेगा, 16 रहेगा, 18 रहेगा कुछ लोगों ने हमसे मांग किया है कि 24 कैरेट का भी रख दीजिए और उसमें कमपनी का नाम किया है ये सारा का सारा चीच चागतने की होगा तो ये जो हमारा जो है कांजूमर प्रोटेक्शन विल है उसमें हमने ऑथरेटी का भी बनाया है कांजूमर प्रोटेक्शन ऑथरेटी रहेगा वो कांजूमर प्रोटेक्शन ऑथरेटी का मतलब है कि पहले आप समान खड़िते थे उस समय में सिकायद करते थे आप समान खड़िने के पहले सिकायद कर सकते हैं कि ये सोरूम में जो लगा हुआ है समान इसमें कुछ और है लिखा हुआ कुछ और है समान खड़िने के साथ भी कर सकते हैं और समान करदिये के बाद भी कर सकते हैं पहले होता था ज़िए एक बोतल का पानी खराब है तो बोतल को रद किया जाता था कोई कार है कार का इंजिन खराब है तो वो कार को जब किया जाता था या उसको चुर्बाना होता था अब नए कार्ण के मताविक हमने कहा है जिदि एक कार का इंजन खराब है उसी कार का इंजन खराब नहीं है बलकि उस लोट में जितने कार बने हैं सबका क्यागत है कि ये उसमें डिफेक्ट है इंजन खराब है और अथिकार रहेगा वो लाइसेंस को रद करे उसको अधिकार यह को पूरा समान वा पिस करबावेद्ग पूरा का मामला है और य स्थ दिन पहले आपने देखा अकी का है पुछे होती है аются जने सब्सक्राइग हुथ होता था लगों ने कहा है कि boxing वाला नहीं होता है श्तुम सबहरिए कि तीर ने होता है तो पूरा का पूरा दाम जो है कंजूमर को क्या गतने की मिलेगा इस देश में एक छोटा जो है मजदूर से लेकर के रास्टपते तक सभी क्या करते कंजूमर हैं और उनकी भोगता की रक्षा करना हमारा काम है इसलिए आज जो डिरेक्ट सेलिंग का मामला है कि डिरेक्ट सेलिंग में सब कुछ कंक्रीट होना चाहिए यह नहीं है अंडाजन से कंपणी का पता नहीं है अब जिसे अभी है ओग ओनलाइन सेलिंग भी है इक ओमर्स भी है अब उसमें सिकायते मिलती है कि आपने पैसा जमा कर दिया और उसके बाद जो है समान के गते की पता चला कभी समान नहीं आया पता लगा तो सब कंपणी ही नहीं है समान आया तो खराब समान आया समान आया कि अगते की लेशते आया ये सारी की सारी चीजे जिक सिकायत है इसलिए ये जो हमारे कि अगते की जो डिरेक्ट सेलिंग का जो हम लोगों ने काइड लाइन जारी किया है और जिसको एक्ट में हम सामीर करने जा रहे हैं उसमे कंजुमर के साथ में कोई धोखागरी नहीं होगा जो हमारे डिस्ट्रिब्यूटर है उनके साथ में कोई धोखागरी नहीं होगा आप इतना समान देते हैं आपको पूरा जानने का अधिकार है क्योंकि ये विस्वास के उपर में चलता है कोई आद्मी की समान आपसे ख़र देगा तो सौ बार आपसे पूचेगा इसकी क्या गैरंटी है कि आप हमको समान दे रहे हो वो अथेंचिक है के नहीं है अच्छा है के नहीं है गिल्ट के लिए स्वास्ट जायक है के नहीं है इस सारा चीज बतलाना पड़ता है इसलिए जो हमारी के गते हैं जो उत्पादन करता है जो प्रोडिसर हैं उनको इस सारी चीज़ों को जानकारी देना पड़ेगा और फिर उनके विश्ट्रास के उपर में डिस्टिबीटर लेगा और फिर डिस्टिबीटर जो है डिरेक्ट जाकर के हैं लोगों से जो है उसको बेचेगा उसमें हमको अभी बदलाया गया काफी लोग हैं जिरकि काफी अच्छी आमधरी क्योंके सबको सरकारी नोपनी तो मिल नहीं सकती है तो ये जो है अपना धंदा करके कि आप डिस्टिबिटर भी है और आप मालिक भी है तोनों आप ही है इसलिए आपके उपर में भी बहुत बनी जबाब देही है और जो मालत हैं कि यहां के जो आईजिकों से हमने कहा है कि कभी भी कोई सिकाइट जो है इस तरह की कहते हैं कि माल में नहीं आना चाहिए और जो कंजुमर को जानने का अधिकार है यह सारा का सारा अधिकार जो है उसमें लिखित रुक में रहना चाहिए और हमको पुरा का पुरा विश्वास है कि जो उस्साय आप लोगों में हम देख रहे हैं और जितनी बड़ी संख्यामें यहां हैं हम तो सोचे भी नहीं थे एक बार उन्होंने मलेसिया में कहा था कि मलेसिया चलिए तो हमने क्रकात सोचेंगे लेकिन फिर हम नहीं जा सके तो हमने कहां पहले एक बड़ ट्रायल ले ले तो आप लोग का जो उपर सिती है तो आप सब लोग बतलाएए डायरेक्स से जो है आप लोग संतुष्ट है जड़ा हाथ ठाइए ने तो आपने पता चेलेगा ठीक है तो आप लोग जब आप लोग खुसे हैं तो हम भी खुसे हैं और हम फीरते जो है एक बार जो है माई को जो है माई लाइफ एस्टाल के द्वारा और आपके जितने डिस्टिप्यूटर हैं उनको धन्यबा देते हैं कुनाल जी हैं और भी हम बरावर इन ही से आते राते हैं तो जितने हमारे सब साथी हैं और जो यहां के क्या गते करता धरता है हम सब लोगों को बहुत बहुत धन्यवा देते हैं जै हिन जै भारत